नमस्कार आप देख रहे हैं बलिया लाइब हम मुखातिव हैं वरिष्ट कहानिकार और कलकत्ता से प्रकासित जनसत्ता अख़बार से लंबे अर्शे तक चुड़े रहे वरिष्ट पत्रकार विने विहारी सिंगी से बिने विहारी जी बलिया के सुपूरा गाओं के मुल निवासी हैं और हम इनके दमदम इस्थित आवास पर आज इनसे बातचित करने के लिए पंग्चे हुए हैं हम इसे जानना चाहते हैं बंगाल में बलिया वालों की क्या भूमिकार रही है बिने विहारी जी देखे बलिया के बिना कलकत्ता अधूरा है ऐसा मैं शुरू से मानता रहा हूं देखे अगर अगर आप अपने इतिहास में जाएं तो पहला ना मंगल पांडे काता है इन्होंने क्रांतिकारी भूमिका अधा और मंगल पांडे के बिना स्वतंतरता संग्राम अधूरा है यह तो आप पानेंगे तो मंगल पांडे बलिया की भूमिका वहीं से शुरू होती है बलकि उसके पहले शुरू होती है लेकिन मैं मंगल पांडे से शु जादा है गणेश प्रसाद को बहुत कम लोग जानते होंगे वह बलिया के थे और उन्नी सो अठारा में कलकत्ता विश्वी द्याले में प्रोफेसर थे अच्छा प्रोफेसर थे तो उनकी क्या भूमिका थी आप कहेंगे कई लोग प्रोफेसर होते हैं नहीं वह बहुत गणिताग्य थे और देखे कि कलकत्ता मैथेमेटिकल सोसाइटी के सजा से थे चार साल के लिए वह बनारस गये और वहां भी उन्होंने बनारस मैथेमेटिक सोसाइटी बनाई तो गणिस प्रसाद की यह मौत्वण भूमिका थी बहुत बड़े गणिताग्य कहां के रहने तो बलिया के रहने वाले परश्राम चत्रवेदी संसाहित्य के परहमरमाग्यत उन्होंने संत्साहित्य के बारे में जो थाती दी है हम लोगे लिए विस्मर अभिस्मढ़ी हैं तो सारे संतों को बारे कई पुस्तके लिखी और अध्वुच शूद किया दूसरे भर्वप्रसाद गुप्त एक नाम के बहुत बड़े सहितिकार हुए हैं उन्होंने भी बलिया से उनका भी बहुत करीबी रिष्टा रहा है और उन्होंने बहुत सारी ऐसी चीजें लिखी हैं जो खोज के पढ़ी जाएं तो हमारे लिए वो अमुल्य धरुबर के र और बनारा हिंदू विष्विद्याले के प्रोफेसर हजारी पसाद विएदी वह बलिया के रहने वाले थे बलिया के मेरे गाओं सुखपूरा में उनकी सवसुराल थी और हमारे मेरे पिता जी मंगला पसाद सिंग कह रहे थे कि एक बार वह वाजाद जा रहे थे उधर से हजाई पसाद वेदी एक हांडी में मिठाई लिये हुए चले आ रहे थे उन्होंने पूचा कि जहुना पांडे का घर कि धर है वहीं उनकी रिष्दार ही थी पिता जी ने बताया रास्ता बता दिया तो मुश्करा करके शुक्रिया के अंदाज में उन्होंने का तो इतनी विनेमरता थी उनमें इतने बड़े विद्वान और हिंदी के इतने बड़े ज्ञाथा हजाई पुसाद वेदी उनकी भूमिका और अभी हमारे डाक्टर किश्व भिहारी में जो एक यहां के अध्यापक श्रेष्ट अध्यापकों में से एक और उन्होंने पदमशी उनको मिलकों मिला है और फिर भी वो इतनी बिनेमरता से और इतनी आतमियता से माती के लोगों से और अनिय लोगों से और लोक मान्यताओं पर और सामाजिक संबंधों पर पंडित राम दहिन ओजा के बारे में तो नहीं पीड़ी बिल्कुल भूलने ही लगी है उसे नहीं पता कि पंडित राम दहिन ओजा का व्यक्तित तो क्या था और उनसे कैसे प्रेंड़ा ली जा सकती है वह बलिया के पहले पत्रकार थे मुझे लगता है कि देश के गिनेश जो आजादी की लड़ाई में शहीद हुए उप पहले व्यक्ति थे बलिया के तो पहले व्यक्ति थे ऐसे पहले पत्रकार थे वे साप्ताही की युगांतर के संपादक थे और जब उनकी मृत्य हुई तो वो तीस साल के थे बलिया के बांसदी के रहने वाले थे जो एक तहसील भी है और वो गाधी जी की असवयोग आंदोलन में वो थे और उनको गिरफतार कर लिया अंग्रेजों ने और उसमय यह बात बहुत जोरोपत्दी की जेल में उन्हें जहर दिया गया धीमा जहर दिया गया वलिया के ही चकिया के रहने वाले भारत के शेष्ट कवी के दारनाथ सिंग जीर तो उनकी उनकी कृतियाकाल में सारस और उनको सहित्य अकादमी पुरसकार मिला उनको तो बलिया में तो रत्नों की खान है बलिया तो यह थे विने विहारी सिंग जी और मैं विजय संकर पांडे धन्यवाद